अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Veg daliya। अगर आप डाइट पे हो, आपको शुगर है, आप चावल नहीं खा सकते पेट भर के, तो आप ये Veg daliya बनाएं और खाएं। आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है और ये बहुत अच्छा भी लगता है खाने में। चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने दलिया ले ली है और इसे मैंने भिगो दिया है पाँच से छः मिनट के लिए। भिगोने के बाद यहाँ मैंने प्रेशर कुकर रखा है, इसमें ऑयल डाला है वन टेबल स्पून और यहाँ मैंने सारी वेजीज़ ले ली है, प्याज, गाजर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, धनिया और टमाटर। लेने के बाद यहाँ हमारा प्रेशर कुकर अच्छे से प्रीहीटेड है। प्याज को डाल देंगे और थोड़ा सौटे करेंगे कि थोड़ा ब्राउन हो जाए। फिर कड़ी पत्ता डाल देंगे थोड़ा सा और डालेंगे हाफ टेबल स्पून ज़ीरा। अच्छे से सौटे करेंगे, फिर सारी के सारी जो भी वेजीज़ हैं सब डाल देंगे। मैंने हरी मटर भी इसमें डाला है और सारी की सारी वेजीज़ डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ मैंने हरी मटर भी डाल दिया है। यकीन मानिए ये Veg daliya खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। ये मैं अपनी मम्मी के लिए बनाती हूँ, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। अगर आप डाइट पे हो, अगर आपकी फैमिली किसी को शुगर हो या कोई भी प्रॉब्लम हो, तो आप ये Veg daliya बनाएं, ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो बहुत अच्छे से हम सौटे करेंगे सारी वेजीज़ को, अच्छे से सौटे कर लेंगे, थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और फिर हम दलिया को डाल देंगे डायरेक्टली। फिर एक से दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे हम कि सब्जियों में हमारी दलिया अच्छे से मिक्स हो जाए। डालने के बाद अब हम इतना पानी डालेंगे कि हमारी दलिया है जो गल जाए, अच्छे से अच्छे से पक जाए। एकदम ये खिचड़ी की तरह ही रेडी होती है। अगर आप चाहें थोड़ा गीला बना सकते हैं या एकदम सूखा सूखा भी बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। यहाँ मैंने पानी डाल के प्रेशर लगा लिया है। देखिए मैं बता देती हूँ कि दो किस्म की दलिया होती है। एक ये वाली दलिया बिल्कुल अच्छी नहीं होती और ये जो ऑरेंज पैकेट पे ये बहुत अच्छी होती है। तो आप जब भी मार्केट में जाएं लेने के लिए तो आप देख के लें। और यहाँ मैंने प्रेशर को खोल दिया है, आप देख सकते हैं ये गल गई है बहुत अच्छी तरीके से और इसे मैं अब सर्व कर लूँगी। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी ये Veg daliya की recipe अच्छी लगती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही मिलूँगी न्यू न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा।